फाइनेंशियल नॉलेज के ऊपर बहुत सी बुक्स पढ़ने के बाद काफी टाइम के बाद ऐसा हुआ है कि किसी के वर्डिंग से मैं कनेक्ट किया हूँ। I hope आप भी इस बुक समरी को उतना ही एंजॉय करोगे जितना कि मैंने इसे बनाते हुए किया है। ओके, तो आज के हम अमेजिंग लेसन सीखेंगे the Almanack of Naval Ravikant book से, जिसे लिखा है एरिक जॉर्गेंसन ने। तो इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, हम देख लेते हैं कि नवल रविकांत है कौन। नवल नाइनटीन सेवेंटी फोर में दिल्ली में पैदा हुए थे। उन्हें सिर्फ उनकी मां ने पाला है। नौ साल की उम्र में नवल, उनकी मां और उनका छोटा भाई कमल, वो सारे न्यूयॉर्क क्वींस में शिफ्ट हो गए। नवल कहते हैं कि मेरी जिंदगी में बहुत सी मुश्किलें आई, लेकिन हर एक फैमिली की स्टोरी होती है और सबको किसी ना किसी मुश्किल से गुजरना ही पड़ता है और बाद में यही मुश्किलें हमारी लाइफ में आगे बढ़ने का कारण बनती है। नवल और उनकी फैमिली काफी गरीब थी। जब वो न्यूयॉर्क शिफ्ट हुए तो वो ऐसी जगह रहते थे जो ज्यादा सेफ नहीं थी। नवल बचपन में बहुत शर्मीले थे और इसलिए वो स्कूल के बाद लाइब्रेरी चले जाते और वहां तब तक रहते जब तक कि लाइब्रेरी बंद नहीं हो जाती और उसके बाद ही वो घर आते। नवल कहते हैं कि बुक से उन्होंने लास्ट सेंचुरी के ग्रेटेस्ट लोगों के विचार पढ़े और अपनी ट्रांसफॉर्मेशन की। पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने इलीगली इंडियन फूड बेचा, फिर कैफेटेरिया में बर्तन भी धोए। एज एन इमिग्रेंट उनकी फैमिली यू एस में सर्वाइव करने के लिए बहुत मेहनत कर रही थी। अब क्योंकि नवल पढ़ाई में बहुत ध्यान देते थे, इसलिए उनकी एडमिशन स्टाइवसेंट हाई स्कूल में हो गई और ये न्यूयॉर्क का बहुत ही फेमस स्कूल था और इससे नवल की लाइफ चेंज हो गई। वो कहते हैं कि मान लो ऐसा हुआ कि मैं ब्लू कॉलर से डायरेक्टली व्हाइट कॉलर कैटेगरी में शिफ्ट हो गया। एक बार स्टाइवेसेंट स्कूल का ब्रांड नवल के साथ लग गया तो उनकी एडमिशन आईवी लीग कॉलेज में भी हो गई, जहां पर उन्होंने टेक के बारे में जाना। अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद नवल ने अपनी लाइफ में काफी बिजनेसेस और इन्वेस्टिंग फर्म्स खोली, जैसे कि पच्चीस की एज में इपिनियंस नाम की कंपनी फाउंड करी और उसके सी ई ओ बने। फिर सत्ताईस की एज में ऑगस्ट कैपिटल में वेंचर पार्टनर बने। उनतीस की एज में वास्ट डॉट कॉम के फाउंडर बने। बत्तीस की एज में हिट फॉर्ज वी सी फंड खोला। चौंतीस की एज में एंजल लिस्ट लॉन्च किया। ऊबर समेत दो सौ कंपनी में इन्वेस्ट किया और तैंतालीस की एज में इन्हें angel investor of the year कहा गया। एनीवेज, नवल बोलते हैं कि मैं पैदा तो गरीब हुआ था, लेकिन मैं खुश हूं कि मैंने मेहनत की और एक मिलियनेयर बन गया। नवल कहते हैं कि मैंने अपनी लाइफ में कुछ प्रिंसिपल सीखे हैं जिससे होपफुली काफी लोग इंस्पायर होंगे और वो भी अपनी लाइफ को इंप्रूव कर पाएंगे। तो इन बहुत से प्रिंसिपल्स में जो सबसे पहला प्रिंसिपल नवल ने अपनी लाइफ में सीखा वो था you can get rich without getting lucky. Naval कहते हैं कि पैसे बनाना एक स्किल है, ना कि हमारी आइडेंटिटी। उनका कहना यह भी है कि अगर तुम मुझसे अभी सारा का सारा मेरा पैसा ले लेते हो और मुझे एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में छोड़ देते हो तो मैं मैक्सिमम पांच से दस सालों में वहीं पहुंच जाऊंगा जहां मैं अभी हूं, क्योंकि पैसा बनाना एक स्किल है, जैसे खाना बनाना, और फॉर्चुनेटली मैं ये स्किल सेट सीख चुका हूं जिसे आप भी सीख सकते हैं। पैसा सिर्फ हार्डवर्क से नहीं बनता। अगर आप रेस्टोरेंट में काम करोगे जहां पर आप हर हफ्ते अस्सी आवर्स दे सकते हो, लेकिन फिर भी अगले दस सालों के बाद आप अमीर नहीं बन पाओगे। ऑब्वियसली हार्डवर्क तो चाहिए ही, लेकिन स्टेप वन यही कहता है कि अगर हार्डवर्क ठीक डायरेक्शन में नहीं होगा तो कुछ भी अचीव नहीं होगा। तो ऑब्वियसली अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि फिर हम किस चीज को बोलेंगे कि हमारा हार्डवर्क ठीक डायरेक्शन में होगा। तो कोई भी हार्डवर्क ये तीन पॉइंट सेटिस्फाई करना चाहिए।
वन, हमेशा वेल्थ के पीछे भागो, ना कि पैसों के पीछे। वेल्थ का मतलब है कि आपको अपने एसेट्स क्रिएट करने हैं जो आपको पैसा बना के दे, जब आप सो रहे हो तब भी। अब हम में से कई लोग सोच रहे होंगे कि यार ये वेल्थ एग्जैक्टली है क्या? तो वेल्थ कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई रोबोट हो सकता है या कोई कंप्यूटर प्रोग्राम हो सकता है जो रात भर चलता रहे और कस्टमर को सर्व करता रहे। इवन की वेल्थ हमारे बैंक अकाउंट में पैसा हो सकता है जिसे हम री इन्वेस्ट कर रहे हो बिजनेसेस में या फिर एसेट्स खरीदने में। इवन की कोई प्रॉपर्टी हो सकती है जिससे रेंटल इनकम आते रहे। कंडीशन टू, हम अपने टाइम बेच के अमीर नहीं बन सकते। हमें सोसाइटी को कुछ ऐसा देना पड़ेगा जो उसे चाहिए, और वो भी स्केलेबिलिटी के साथ, यानी कोई ऐसा प्रोडक्ट या सर्विस जो बहुत से लोगों को दिया जा सके। फॉर एग्जाम्पल इलॉन मस्क बोलते हैं कि अगर आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट बना लिया है जो थोड़े से लोगों की लाइफ में बहुत वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है, वो उतना ही यूजफुल होगा जितना कि कोई ऐसा प्रोडक्ट जो लोगों के लाइफ में थोड़ा इंप्रूवमेंट लाए लेकिन बहुत लोगों के लिए यूजफुल हो, क्योंकि दोनों का area under the curve same होगा।
Under, you know, under the, the curve.
Under the curve.
Yeah, exactly. The area under the curve is would actually be roughly similar for those two things. So.
Condition three, selling के स्किल को सीखो और प्रोडक्ट बनाने के स्किल को सीखो, और अगर आप दोनों चीजों में अच्छे हो गए तो आप अनस्टॉपेबल हो जाओगे। Next Principle जो नवल हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं वो है wealth is created by equity and not by selling time. अमीर बनने का एक तरीका है कि हमारे पास बिजनेसेस का कुछ पोर्शन हो, जैसे कि जब भी नए स्टार्टअप्स बनते हैं तो वो जनरली अपने फर्स्ट फ्यू एम्प्लॉइज को बिजनेसेस की कुछ परसेंटेज देते हैं इन एडिशन टू सैलरी। और जब ये बिजनेसेस सक्सेसफुल हो जाते हैं तो फाउंडर्स के साथ साथ एम्प्लॉइज जिनके पास बिजनेसेस की इक्विटी थी वो भी अमीर हो जाते हैं। जैसे कि रिसेंटली जब जोमैटो का I P O हुआ था तो उनके बहुत से एम्प्लॉइज के पास ईसॉप था, यानी कंपनी की कुछ इक्विटी थी, जिसकी वजह से अठारह से ज्यादा लोग मिलियनेयर बन गए। जैसे कि को फाउंडर दीपिंदर गोयल की वर्थ छियालीस हजार पचास करोड़ रुपए बन गई। Chief technical officer Gunjan Patidar की वर्थ तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपीस बनी। मोहित गुप्ता की एक सौ तिरानवे crore and so on. I hope you got the idea. Naval कहते हैं कि अगर हमारे पास बिजनेसेस की ओनरशिप नहीं है तो हमारी इनकम एग्जैक्टली प्रोपोर्शनल हो जाती है हमारे इनपुट से। चाहे फिर कि आप लॉयर हो या डॉक्टर ही क्यों ना हो, ओनरशिप के बिना जब हम वेकेशन में होंगे तो हम अर्न नहीं कर रहे होंगे, जब हम रिटायर होंगे तो भी हम अर्न नहीं कर रहे होंगे, और इस तरह से हम वेल्दी नहीं बन पाएंगे। Next Principle कहता है अंडरस्टैंड कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग सिर्फ पैसों में काम नहीं करती बल्कि नॉलेज में भी काम करती है, रिलेशनशिप में भी काम करती है। फॉर एग्जाम्पल नवल कहते हैं कि मुझे इलत गिल के साथ काम करना बहुत अच्छा लगता है, और वो इसलिए है क्योंकि इनके साथ मैं पास्ट में बहुत डील कर चुका हूँ, और हर बार जब हम डील करते हैं तो वो हमेशा सोचते हैं कि मेरा फायदा हो, बेशक उसे खुद ही क्यों ना फीस पे करनी पड़े, और फीस पे करने के बाद भी वो मुझे ये नहीं बताता। और ये इतनी बार कर चुका है कि इस कंपाउंडिंग इफेक्ट की वजह से हर डील मैं उसी को रेफर करता हूँ, और मैं भी कोशिश करता हूँ कि उसका भी फायदा होता रहे। वैसे ही हमें अपनी नॉलेज और अपने मेंटर्स में भी इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि एक के ऊपर एक आइडिया बिल्ड होता रहता है। तो अगर आप एक हजार से भी ज्यादा मेंटर से लर्न करना चाहते हैं तो आप gigl एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आप हिंदी में बुक समरीज पढ़ भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। अगर आप अपनी नॉलेज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप save hundred coupon code use कर सकते हैं और हंड्रेड रुपीज सेव कर सकते हैं।
ये एप्लीकेशन दोनों एंड्रॉयड और आईओएस में अवेलेबल है। अगर आप इस एप्लीकेशन में इंटरेस्टेड हैं तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दे देंगे। Next Principle जो नवल हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं वो है find and build specific knowledge. हमें ऐसी स्किल्स बिल्ड करनी चाहिए जो वैल्यूएबल हो। फॉर एग्जाम्पल सेल्स स्किल, यानी चीज़ों को मार्केट करना और उन्हें सेल करना एक स्पेसिफिक नॉलेज है। अगर हम प्रोडक्ट बनाने में अच्छे हैं तो आपको कोई ऐसा इंसान चाहिए जिसके पास सेल करने का स्किल हो, क्योंकि वेल्दी बनने के लिए आपको अपना प्रोडक्ट बहुत से लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल स्टीव जॉब्स और उनकी टीम को पता चल गया था कि लोगों को स्मार्टफोन चाहिए, तो उन्होंने ऐसे बेस्ट इंजीनियर्स ढूंढे जो ये ऑसम प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते थे, और उसके बाद उन्होंने बेस्ट सेल्समैन भी ढूंढे। इतना ही नहीं, स्टीव जॉब खुद मार्केटिंग में बहुत अच्छे थे और इसलिए एप्पल ऐसी कंपनी जो गराज में स्टार्ट हुई थी, आज इसकी market capitalisation two point one trillion dollar है। कंपैरिजन के लिए बताऊं तो इंडिया की G D P two point six trillion dollar के आसपास है। अब इससे आगे तो मैं क्या कहूं, आप खुद ही समझदार हो। अब हमें से काफी लोग सोच रहे होंगे कि क्या स्पेसिफिक नॉलेज का मतलब ये है कि हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को सीखें, तो नवल बोलते हैं ऐसा नहीं है। स्पेसिफिक नॉलेज हमें अपने पैशन से मिलती है। Next Principle कहता है intentions do not matter, actions do. Life में वेल्थ अचीव करने के लिए एक्शन चाहिए, मैसिव एक्शन। बोलने वाले हजारों मिल जाते हैं लेकिन करने वाले बहुत कम, इसीलिए execution is scarce and valuable. अगर आप चीजें बोल के उसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। कई चीजें जिनमें आप एक्शन ले सकते हैं वो है सेल्स स्किल, म्यूजिक टैलेंट्स, किसी भी म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को प्ले करने का टैलेंट, इसके अलावा राइटिंग बुक्स, कोडिंग यानी प्रोग्रामिंग, यूट्यूबिंग, रिकॉर्डिंग पॉडकास्ट भी ऐसी स्किल है जिससे आप अपने काम को दुनिया के सामने ला सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने नवल रविकांत के लाइफ एक्सपीरियंसेस से प्रिंसिपल सीखे जिसमें बहुत कुछ इंक्लूडेड था, जैसे कि one, you can get rich without getting lucky, जिसमें हमने देखा था कि money making is a skill and it can be learned. Next principle है कि wealth is created by equity and not by selling time, यानी वेल्दी कोई टाइम सेल करके नहीं बन सकता। इसलिए अगर हम बिजनेसेस के थ्रू वेल्दी बनना चाहते हैं तो हम फर्स्ट एम्प्लॉइज बनकर बिजनेसेस में इक्विटी ले सकते हैं जो हमारे लिए वेल्थ क्रिएट कर सकता है। इसमें हमने zomato का एग्जाम्पल देखा था। Next Principle था अंडरस्टैंड कंपाउंडिंग, जिसमें हमने देखा था कि कंपाउंडिंग सिर्फ पैसे में ही नहीं बल्कि रिलेशनशिप और नॉलेज में भी होती है। इसलिए हमें अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए हमेशा लर्निंग मोड में रहना चाहिए, जिसमें हमने gigl एप्लीकेशन की बात भी करी थी। Next Principle कहता है कि find and build specific knowledge. अगर हम ऐसी स्किल्स डेवलप कर लेते हैं जो कि इररिप्लेसेबल है तो ये एक बेस्ट तरीका होगा वेल्थ क्रिएट करने का। Building products and selling products are two valuable skills to have. Next principle कहता है intentions do not matter, actions do, यानी एक्शन में बिलीव करो ना कि आइडियाज में। आइडियाज सबके पास हैं बट विनर्स टेक एक्शंस। दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी फ्रेंड या फैमिली मेंबर के काम आ सकती है तो आप उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें। I hope they will enjoy this video. Anyways दोस्तों, अगर आप ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा। आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। जल्दी हम आपसे दोबारा मिलेंगे। जय हिंद।